तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने oneplus के 10 प्रो मोबाइल फ़ोन में यहां पर ऐप्स को कैसे लॉक कर सकते हो। यहां पर दोस्तों आपको कोई भी बाहर से ऐप वगैरह इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसके बीच में आपको एक ऐसी सेटिंग मिल जाती है जिसके ज़रिए आप अपने ऐप्स को लॉक कर सकते हो आसानी से। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने oneplus mobile की यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है। आपको सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको काफ़ी सारे यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आपने क्या करना है, सबसे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, password and security and privacy. तो आपको यहाँ पर प्राइवेसी के ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको इधर से स्वाइप डाउन करना है एंड यहाँ पर आपको प्राइवेसी के ऑप्शन में आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर एक परमिशन का ऑप्शन मिलता है, लेकिन आपको यहाँ पर प्राइवेसी के ऑप्शन में आना है, ठीक है। एंड अभी दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऐप लॉक का, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर दोस्तों अपना कोई भी एक पासवर्ड बना लेंगे। जब आप पहली बार आओगे तो एक आपको पासवर्ड बनाना पड़ेगा। मैंने ऑलरेडी पासवर्ड बना रखा है। तो अभी क्या करेंगे, यहाँ पर आपको इस ऐप लॉक को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों अभी जो भी आप ऐप को लॉक करना चाहते हो उसको आप यहाँ से ऑन कर देंगे एंड ये जो है अभी लॉक हो चुके हैं ऐप। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये दोस्तों अभी मैं बैक जाता हूँ। जैसे मैं भी माई एयरटेल ऐप ओपन करता हूँ तो इस पर अभी पासवर्ड लगा पड़ा है। जब मैं इस पासवर्ड को डालूंगा तभी मैं इस ऐप को यूज़ कर पाऊँगा, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों अगर आपने इस ऐप लॉक को हटाना है तो क्या करेंगे, आप जाएंगे सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आप फिर से जाएंगे यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में एंड यहाँ पर सॉरी मैं गलत चला गया, प्राइवेसी में। तो यहाँ पर प्राइवेसी के ऑप्शन में जाकर ऐप लॉक में जाएंगे, अपना पासकोड एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद दोस्तों आप इसको बंद कर देंगे, या तो आप बंद भी कर सकते हो या फिर आप यहाँ पर जाके इनको भी बंद कर सकते हो। तो आपका जो ऐप लॉक है अभी वो बंद हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने oneplus के 10 प्रो मोबाइल फ़ोन में ऐप्स को लॉक कर सकते हो बिना कोई ऐप इंस्टॉल किए। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।